बच्चों, आपको इस अध्याय में फिर से स्वागत है। तो बच्चों, हमने पिछली क्लास में तितली का जीवन चक्र, तितली कहाँ बैठती है, वह कहाँ से भोजन प्राप्त करती है और फूल खिलने से पहले क्या होता है। फूल तितली या मधुमक्खी का भोजन है और फूल कहाँ कहाँ उपयोग होता है, ये सभी हमने जाना। अभी हम पद्य एक को पढ़ेंगे, वह है Titli aur Kali. तितली यानी बटरफ्लाई, कली यानी बड। बच्चों, इस कविता में एक कली रहती है, वह हरी डाल यानी ग्रीन कलर का ब्रांच पर रहती है। एक दिन तितली कली के पास आ जाती है और तितली कली से क्या-क्या पूछती है उसे हम इसमें देखेंगे। यह कविता कंठपाठ के लिए है, यानी बायहट के लिए है। पहले उसको एक बार पढ़ेंगे और समझेंगे।
नन्ही सुंदर सी ये कली हरी डाल पर लगी हुई थी। नन्ही सुंदर सी ये कली हरी डाल पर लगी हुई थी। उससे आकर तितली बोली, बड़ी तुम लगती हो भली। उससे आकर तितली बोली, बड़ी तुम लगती हो भली। नन्ही सुंदर सी ये कली हरी डाल पर लगी हुई थी। अब जागो तुम, आँखें खोलो और हमारे संग खेलो। अब जागो तुम, आँखें खोलो और हमारे संग खेलो। फैले सुंदर महक तुम्हारी, महके गली गली सारी। फैले सुंदर महक तुम्हारी, महके गली गली सारी। नन्ही सुंदर सी ये कली हरी डाल पर लगी हुई थी। कली छिटक कर खिली रंगीली, तुरंत सुन कर बात खेल की। कली छिटक कर खिली रंगीली, तुरंत सुन कर बात खेल की। साथ हवा के लगी भागने, चली तितली उसे छूने। साथ हवा के लगी भागने, चली तितली उसे छूने। नन्ही सुंदर सी ये कली हरी डाल पर लगी हुई थी। नन्ही सुंदर सी ये कली हरी डाल पर लगी हुई थी।
तो बच्चों, अभी हमने कविता को ट्यून में सुना, अभी उसे समझेंगे। पहले हम दो लाइंस को पढ़ेंगे। नन्ही सुंदर सी एक कली हरी डाल पर लगी हुई थी। नन्ही सुंदर सी एक कली, नन्ही यानी छोटी सी, छोटी यानी स्मॉल। क्या होता है बच्चों, नन्ही का मतलब है स्मॉल। सुंदर सी एक कली, सुंदर सी यानी ब्यूटीफुल, ब्यूटीफुल का एक कली, कली यानी बड। बच्चों, आपने देखा होगा कि फूल खिलने से पहले वह कली होती है। कली यानी बड। वह बहुत छोटी और खूबसूरत रहती है। वह हरी डाल पर लगी हुई थी। हरी यानी ग्रीन और डाल यानी ब्रांचेस, यानी ग्रीन कलर के ब्रांचेस में एक छोटी सी और सुंदर सी कली लगी हुई थी। बच्चों, आपने देखा होगा कि पेड़ के बहुत सारे शाखाएं रहती है, यानी ट्री के बहुत सारे ब्रांचेस रहते हैं। उसमें एक छोटी सी और सुंदर सी कली लगी हुई थी। बच्चों, कली कहाँ लगी हुई थी? कली हरी डाल पर लगी हुई थी। बच्चों, अभी हम अगले चरण को पढ़ेंगे। उससे आकर तितली बोली, बड़ी तुम लगती हो भली। उससे आकर तितली बोली। तितली आकर कली को कहती है कि तुम बहुत सुंदर दिखती हो और तुम बहुत भली हो। भली का मतलब है अच्छी, यानी गुड। बच्चों, तितली किससे आकर कहती है कि तुम बहुत भली हो, तुम बहुत सुंदर हो? आपको पता है?
Titli कली के पास जाकर पूछती है, जो हरी डाल पर लगी हुई थी। अब तक हमने जाना कि एक छोटी सी कली रहती है, वह हरी डाल पर रहती है। एक दिन तितली आकर कली को कहती है कि तुम बहुत अच्छी हो और देखने में बहुत सुंदर हो। अभी हम तीसरी चरण को पढ़ेंगे। चरण यानी स्टांजा। अब जागो तुम आंखें खोलो और हमारे संग खेलो। तितली कली को जगाने की कोशिश कर रही है। अगर तुम आंखें खोलोगे तो हम दोनों मिलकर खेल सकते हैं। इधर आंखें खोलना यानी पंखुड़ी को खोलना। पंखुड़ी का मतलब है पेटल्स, पेटल्स को खोलना। बच्चों, आपको पता है कि फूल खिलने से पहले वह कली होता है। अगर कली पंखुड़ियों को खोलेगी तो वह फूल बनती है। इसीलिए तितली कली को कहती है कि अपनी पंखुड़ियाँ यानी पेटल्स को खोलो और मेरे साथ खेलो। अभी हम चौथे चरण को पढ़ेंगे। फैले सुंदर महक तुम्हारी, महके गली गली सारी। तितली कली से कहती है कि अगर तुम आंखें खोलोगे तो तुम्हारी महक, महक यानी सुगंध चारों ओर फैल जाती है। बच्चों, आपको पता है कि अगर एक फूल खिल जाए तो उसकी सुगंध यानी स्मेल चारों ओर फैल जाती है। आपने कभी स्मेल को महसूस किया है? अगर कली हो तो उसका ज़्यादा सुगंध नहीं आता है। जब वही फूल में बदल गया तो उसका सुगंध गली मोहल्ले में फैल जाती है। इसीलिए तितली कली से कहती है कि अपनी पंखुड़ियाँ खोलोगी तो तुम्हारी महक चारों ओर फैल जाती है। इन दो स्टांजा में हमने यह देखा कि तितली कली से कह रही है कि अब तुम जागो और हमारे संग, संग यानी साथ खेलो। अगर तुम अपनी पेटल्स खोलोगे तो तुम्हारी महक चारों ओर फैल जाती है। अभी हम पांचवी चरण को पढ़ेंगे। कली छिटक कर खिली रंगीली, तुरंत सुनकर बात खेल की। तितली की बात सुनकर कली झट से खिल जाती है। बच्चों, तितली की क्या कहने पर कली झट से खिलती है? तितली की खेल की बात सुनकर कली झट से खिल जाती है।
अभी हम आखिरी चरण को पढ़ेंगे। साथ हवा के लगी भागने, चली तितली उसे छूने। जैसे हवा बहने लगी थी, उसके साथ कली भी बहने लगी। जब कली बहने लगी थी, उसके पीछे पीछे तितली भी उसको पकड़ने के लिए दौड़ी। तभी उनके बीच में पकड़म पकड़ाई का खेल शुरू हो गया। तो बच्चों, अभी हम इस कविता का सारांश को देखेंगे, यानी समरी को देखेंगे। एक छोटी और सुंदर सी कली थी, वह हरी डाल पर लगी हुई थी। हरी डाल यानी ग्रीन कलर के ब्रांच में लगी हुई थी। एक दिन तितली कली के पास आती है और कहती है कि तुम बहुत सुंदर हो, तुम बहुत अच्छी हो। तितली कली से कहती है कि अभी तुम अपनी आंखें खोलो, यानी अपनी पंखुड़ियों को खोलो, पंखुड़ियाँ यानी पेटल्स को खोलो और हमारे संग खेलो, संग यानी साथ। अगर तुम आंखें खोलोगी तो तुम्हारी महक सारी गली गली में फैल जाती है। जब कली तितली की खेल की बात सुनी तो वह झट से यानी उसी वक्त कली फूल में बदल गई। फूल दिखने में बहुत सुंदर और रंग बिरंगी थी। बाद में जब हवा बहने लगी तब उन दोनों में पकड़म पकड़ाई का खेल शुरू हो गई। बच्चों, आपको यह कविता समझ में आई? इस अध्याय में बस इतना ही। अगले अध्याय में हम कविता के संबंधित यानी तितली और कली के संबंधित प्रश्नोत्तर, रिक्त स्थानों को पूर्ति कीजिए यानी फिल इन द ब्लैंक्स और व्याकरण विभाग को जानेंगे। धन्यवाद।